हे एवरीवन, तो आज हम शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा easy है और बहुत ही कम टाइम में बनाकर रेडी कर सकते हैं। और ये मिठाई बिना गैस जलाए हुए हम बनाकर रेडी करने वाले हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना। और कभी भी आपको मीठा खाने का मन हो तो आप इजीली इसे बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आसान है बनाना। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हमें चाहिए चीनी। वन फोर्थ कप मैं यहाँ पे चीनी ली हूँ और एक हरी इलायची मैं ली हूँ फ्लेवर के लिए। उसके बाद हमें ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे एक छोटा सा मिक्सर जार ले लेंगे और इसमें हम डाल करके ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं ग्राइंड कर ली हूँ और बहुत ही फाइन सा पाउडर बन के रेडी हो गया है। और यहाँ एक बाउल में हम डाल देंगे इस तरीके से। आप चाहें तो छन्नी से छान सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नहीं छानी हूँ और मैं यहाँ पे ले रही हूँ ऐसे ही। उसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए दूध की मलाई। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच दूध की मलाई ली हूँ और उसके बाद इसे हम क्या करेंगे, इसे मिक्स करेंगे। तो मिक्सर या चम्मच जो भी हो आपके पास हो उससे आप मिक्स कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स करना है। ये तब तक ये मिक्स करना है जब तक ये अच्छे से ये क्रीमी सा टेक्सचर ना आ जाए। तो आपको यहाँ पे एक से दो मिनट के लिए आपको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ही मिक्स हो गया है। और उसके बाद यहाँ पे हम डाल रहे हैं वन फोर्थ कप यहाँ पे मिल्क पाउडर। तो कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं फ्रेंड्स। और इसे हम डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया से आपको मिक्स करना है फ्रेंड्स। और बहुत ही अच्छा से इसको मिक्स करने के बाद मैं एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पे दूध ऐड की हूँ। तो यहाँ पे मुझे सूखा दिख रहा था इसलिए मैं यहाँ पे एक चम्मच के करीब यहाँ पे दूध डाल करके और अच्छे से मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से क्रीमी सा टेक्सचर इसमें आ गया है। और उसके साथ हम डाल रहे हैं यहाँ पे वन फोर्थ कप यहाँ पे नारियल का बुरादा। तो ये डेसिकेटेड नारियल का बुरादा है फ्रेंड्स, किसी भी किराना स्टोर पे बहुत easy से मतलब मिल जाता है ये। तो इसको हम डालने के बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ फ्रेंड्स। और बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स करने के बाद आप देखिएगा एकदम क्रीमी से एकदम टेक्सचर इसमें आ जाएगा। और आप देख सकते हैं। तो इसे मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको साइड पे रख देंगे। और यहाँ पे हमें चाहिए रोस्टेड चना दाल। तो ये रोस्टेड चना दाल है फ्रेंड्स, इजीली ये मार्केट में मिल जाता है। चना आता है जो छिलका वाला होता है और वो भी रोस्टेड होता है, तो उससे भी आप ले करके छिलका उसका हटा करके आप ग्राइंड करके मिठाई बना सकते हैं। तो उसी मिक्सर जार को हम ले लेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। और मैं एक कप ली थी फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं बहुत ही फाइन सा पाउडर बन के रेडी हो गया है। और उसके बाद इसे आप चाहें तो छान सकते हैं या इसे डायरेक्ट इसमें डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे छानी नहीं हूँ, ऐसे ही डायरेक्ट मैं यहाँ पे ऐड की हूँ। और ऐड करने के बाद यहाँ पे हम डाल देंगे केसर वाला दूध। तो यहाँ पे मैं पहले ही केसर भिगो के रखी हुई थी और इसमें थोड़ा सा कलर आ जाता है एकदम येलो सा।
तो पहले हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे केसर वाला दूध। तो पहले अच्छे से हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। हाथ से क्या होता है ना, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। और उसके बाद केसर वाला जो दूध हम रखे हुए थे वो हम एक एक चम्मच मतलब डाल देंगे इसमें। और आपको एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, एक से दो चम्मच डालने के बाद आपको पहले मिक्स कर लेना है, उसके बाद आपको फिर से डालना है। तो मैं यहाँ पे पूरे डाल दी हूँ और उसके बाद हम अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये डो बनना स्टार्ट हो गया है। और आप अगर अगर आपको लगे कि यहाँ पे सूखा दिख रहा है तो ऐसे नॉर्मल दूध होता है ना जो ठंडा, वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। तो मुझे चाहिए था एक से दो चम्मच दूध, तो मैं यहाँ पे नॉर्मल दूध था वो हम इसमें डाल दिए हैं। और डालने के बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है फ्रेंड्स। और बहुत ही आ, आ, मतलब यहाँ पे डो बढ़िया बन के रेडी हो गया है। तो यहाँ पे एक चॉपिंग बोर्ड ले लेंगे और मुझे यहाँ पे रोल बनाना है। तो इस तरीके से लंबे में आपको यहाँ पे रोल बना करके थोड़ा सा नारियल का बुरादा छींट देंगे और उसके बाद फिर से हम इसे घुमा देंगे। और घुमाने के बाद हम क्या करेंगे, बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पे डालने के बाद और आपको यहाँ पे रोल बनानी है। तो ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें लग चुका है। और उसके बाद क्या करेंगे, हमें हम इसको थोड़ा सा दबाते हुए इसको हम चौकोर शेप देने वाले हैं। तो आप चाहें तो पूरा रोल बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा चौकोर यहाँ पे थोड़ा सा बना रही हूँ इस तरीके से। और बहुत ही इजी बना बन के रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। और ये देखिए बन के रेडी हो गया है। तो इसे हम क्या करेंगे, एक से आधे घंटे के लिए हम फ्रिज में डाल देंगे, अच्छे से सेट हो जाएगा, उसके बाद हम कट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक घंटा हो चुका था और मैं कट कर रही हूँ। और बहुत ही इजी से ही कट हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी कट हो जाता है। तो एक एक करके हम सभी मिठाई को कट कर लेंगे और कट करने के बाद मैं आपको टेक्सचर दिखाऊंगी मिठाई का। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी। तो चलिए इसे हम क्या करेंगे, डेकोरेट करते हैं। तो यहाँ पे मैं पिस्ता और केसर से हम यहाँ पे थोड़ा सा सजा लिए हैं और आप देख सकते हैं इसका लुकिंग कितनी प्यारी आई है। और मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी इसका टेक्सचर, आप देख सकते हैं। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.